एक गांव में डमरू नाम का एक युवक रहता था। वह कुछ नहीं करता था और वह दिन भर भटकता रहता था। उसके आयु के सभी लड़के अपने अपने जीवन में सेठ हो गए थे। गांव के सभी लोग उसे बहुत ताना मारते थे, कहते थे, डमरू क्या करते हो, दिन भर भटकते रहते हो, कुछ काम धंधा किया करो, तुम्हारे आयु के सभी लड़के तो सेठ हो गए अपने जीवन में, तुम कब होगे। डमरू घर भी अपना जाता तो यहाँ भी उसे अपने माता पिता से वही सब बातें सुनने को मिलता था। डमरू रोज रोज का ये सब बातें सुनकर परेशान रहने लगा, खुद को भला बुरा कहने लगा और अपने जीवन में निराश रहने लगा, खुद से बात करने लगा। लोग उसे अब पागल भी कहने लगा। डमरू मन ही मन ठान लेता है, कुछ जीवन में जरूर करूंगा। डमरू अपने जीवन को सुधार तो लाना चाहता था, पर कैसे, उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। वह अपने दुखों से बाहर ही निकल नहीं पा रहा था। एक दिन वह अपने दुखों के निवारण के लिए एक महात्मा के पास जाता है। महात्मा के पास पहुंचकर महात्मा जी से डमरू कहा, महात्मा जी मुझे बहुत दुख है, मेरा दुख खत्म ही नहीं होता है। और अपने सारी दुख महात्मा जी को सुनाया। महात्मा जी डमरू की सारी बातें सुनकर बोला, तुम यहाँ से चले जाओ, जब तुम्हारे जीवन में असल दुख आए तब आना, मैं तुम्हारे दुखों का निवारण उस समय जरूर करूंगा। महात्मा जी के ये बातें सुन के डमरू को बहुत खराब लगा। उसका उम्मीद टूट गया। उसे लगता था यहाँ पर उसका दुखों का निवारण हो जाएगा, परंतु ऐसा नहीं हो पाया। फिर डमरू यह से निकल जाता है अपने घर के तरफ। रास्ते में चलते चलते उसके मन में सिर्फ यही चल रहा था कि गुरुजी के पास भी मेरा समस्या का हल नहीं हो पाया, घर जाकर फिर से गांव वालों और घर वालों से यही सब बातें सुनने को मिलेगा। वह उस बातें को सुनकर बोर हो चुका था। अब उसके अंदर ये सब बातें सुनने की शक्ति नहीं था। उसके मन विचार आ रहा था कि कुछ करूंगा तभी देर जाऊंगा। कुछ कर लेने की चाह में डमरू शहर की चल दिए। शहर में जाकर डमरू बहुत परिश्रम किया, दिन रात कठिन मेहनत किया, लोहे की भांति पा, धूप पानी कुछ नहीं देखा, बस अपना कार्य करते जा रहा था। कुछ सालों के कठिन परिश्रम के बाद वह एक बड़ा व्यापारी बन गया। डमरू जब अपने जीवन में सभी सुख सुविधाएं हासिल कर लिए तो एक दिन उसके मन में गांव जाने का ख्याल आया। वह सोचने लगा कि गांव जाकर अपनी सफलता को गांव वालों और अपने घर वालों को दिखाऊं, वो सभी उनके प्रसन्नता करेंगे और कहेंगे, देखो दिन भर भटकने वाले लड़का आज कितना बड़ा आदमी हो गया। डमरू अपने गांव जाता है।
डमरू को देखकर गांव वाले आश्चर्य हो उठा। गांव के सभी लोग डमरू का जी हजूरी करने लगे, उसके दोस्त बनने लगे और डमरू के साथ मिलकर उसके व्यापार में साथी भी बनने लगे। डमरू गांव के लोगों को अपना दोस्त मानने लगे, उस पर विश्वास करने लगे। उनके विचारों में आकर डमरू दूसरे व्यापारियों के लिए षड्यंत्र करने लगे। इस तरह करते करते डमरू और भी बड़ा आदमी बन गया। उसके पास कुछ भी चीज की कमी नहीं रही। सुख प्राप्ति के वो सभी चीजें उनके पास मौजूद थी जिससे एक आम इंसान अपना जीवन व्यतीत कर सके, परंतु वह और धन कमाने के लालसा में दोस्तों के बातों में आ गया। डमरू के दोस्त डमरू से कहता है, तुम्हें कर्ज लेकर और अपना व्यापार को बढ़ाना चाहिए। अभी तुम इस कस्बे का बड़ा व्यापारी हो, अपने व्यापार को फैलाओ, बहुत ही जल्द तुम जिले का फिर राज्य का सबसे बड़ा व्यापारी होने से कोई नहीं रोक सकता। ये बातें सुनकर डमरू के मन में लालच आने लगा। वह और भी बड़ा व्यापारी बनने के लिए कर्जे लेता ही चला गया, परंतु अपने सामान की गुणवत्ता में कोई ध्यान नहीं दी। इसके सामान की गुणवत्ता प्रतिदिन गिरता चला गया। धीरे धीरे लोगों ने सामान की गुणवत्ता को लेकर शिकायत भी की, लेकिन डमरू ने इस पर कोई ध्यान नहीं दिया। लोगों ने धीरे धीरे डमरू से सामान खरीदना बंद कर दिया और फिर डमरू का व्यापार गिरने लगा। वह कर्जे में चला गया। जिन दोस्तों से उसने पैसे उधार लिए थे अपने व्यापार को फैलने के लिए, वे दोस्त भी अपना पैसे को मांगने लगे। अपने पैसों को लेने के लिए प्रतिदिन उसके घर आने लगे। धीरे धीरे उसका सभी दोस्त उससे नाता तोड़ लेता है। इन घटनाओं से डमरू को बहुत आहत पहुंचा और वह चिंतित रहने लगा। उसे समझ आने लगा कि दुनिया में सब मतलबी इंसान होते हैं, हर कोई अपने स्वार्थ के लिए होता है। इस विपरीत घड़ी में उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, क्या करे, कैसे निकले। तब उसे उस महात्मा जी की याद आया। वह सोचने लगा, महात्मा जी के पास उनके इस दुखों का निदान अवश्य ही होगा, और वह महात्मा जी से मिलने चला गया। महात्मा जी के यहाँ पहुंचकर डमरू महात्मा जी से कहा, महात्मा जी आप मेरे दुखों का निदान करें, मैं बहुत दुखी हूँ। महात्मा जी डमरू से कहा, तुम्हें क्या दुख है? डमरू अपने सारे दुख महात्मा जी को बताएं। महात्मा जी उनके बातों को सुनकर मुस्कराए और बोले, यह तुम्हारे असल दुख नहीं है। जब कभी तुम्हारे जीवन में असली दुख आए तो आना, मैं इसका निदान अवश्य ही करूंगा। तब डमरू महात्मा जी से कहा, महाराज मेरे जीवन में सही ने बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत अकेला हूँ, मेरा कोई नहीं है, सभी लोग मुझे छोड़कर चला गया है। तब महात्मा जी ने उसे एक।
सोने से भरी एक मटका दिया और कहा, इस घड़े का प्रयोग अपने बुरे वक्त में करना। डमरू फिर वह से चला जाता है। वह इस घड़े की मदद से अपने व्यापार को फिर से पूर्ण जीवित कर दिया। वह पहले से भी ज्यादा अमीर व्यापारी बन गए। फिर से उनके पास उनके दोस्त उनसे मित्रता करने लगा, पर डमरू समझ गया था सब कोई अपने फायदे के लिए होता है। वह काम से काम रखता था। वह अपने सामान की गुणवत्ता में बहुत ध्यान देने लगे। उसके जीवन बहुत ही सुखमय बीत रहा था। उसके माता पिता भी खुश थे। उसके माता पिता बहुत बूढ़े हो चुके थे। माता पिता चाहते थे मेरा बेटा शादी विवाह कर ले, घर गृहस्थी संभल ले, परंतु डमरू इस बारे में कुछ ध्यान नहीं दिया। वह अपने ही व्यापारी दुनिया में ही खोया हुआ था। एक दिन उसके माता पिता का स्वर्गवास एक साथ हो गई। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था क्या हुआ मेरे साथ, और चुप रहने लगा। अंदर से वह टूट गया। उसे कुछ कमी होने की अनुभूति प्रतीत हो रहा था, पर वह क्या है उससे अनभिज्ञ था और वह चिंतित रहने लगा। एक दिन वह महात्मा जी के यहाँ जाता है। महात्मा जी डमरू को देखकर बोले, क्या हुआ तुम्हें, क्या परेशानी है? डमरू गुरु से कहा, गुरु जी कोई परेशानी नहीं है, बस मन बैठा बैठा सा लगता है। लगता है मैं क्यों हूँ, मेरा होने का क्या मतलब है, इस दुनिया से छोड़कर क्यों चले जाते हैं? गुरुजी डमरू से कहा, इस दुनिया में जो भी आया है उसे एक दिन अवश्य ही जाना होगा। यह जीवन का वास्तविकता है। उसे जितना जल्दी लोग समझ ले, उसे जीवन का मूल उद्देश्य पता चल जाएगा। लोग जीवन भर धन अर्जित करने में व्यर्थ कर देते हैं, जबकि इस धन को ले जाना तो नहीं, फिर भी लोग उसके पीछे भागते रहते हैं। लोग सोचते हैं मैं अलग हूँ, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं बहुत दिन तक इस लोक में रहूंगा। इसका भ्रम तब टूटता है जब 40-50 साल में उसके अपने आयु के कुछ साथी का मृत्यु होने की सूचना मिलता है कि वह नहीं रहा, उसका स्वर्गवास हो गया। तब उसके मन में धीरे धीरे घाव करने लगता है। उसका मन एहसास दिलाने लगता है कि मृत्यु सत्य है और वह कभी भी आ जा सकता है। 40-50 साल ही अवस्था होता है जब इंसान अपने द्वारा कमाए गए वो सभी चीजें जिसे समाज को दिया जा सकता है, फिर लौटने का प्रयास करते हैं, भक्ति कार्यों में लीन हो जाते हैं, पूजा पाठ करने लगते हैं, धन ज्यादा से ज्यादा कमाने, उसे अपने पीढ़ी के लिए छोड़ के जाने वाले लोग इस आस्वथा में भावना जन्म होता है। ये सभी इंसान जो ऐसा सोचते हैं, वे इन बातों से अनभिज्ञ है। जो भी इंसान इस दुनिया में आया है उसे अपने हिस्से का कार्य करना चाहिए। बिना मेहनत किए यदि वे सभी चीजें मिल जाएं अपने पूर्वजों के धन अर्जित करने से, भला वो क्यों परिश्रम करेंगे और साथ ही इसका महत्व को भी नहीं समझ पाएगा। इस दुनिया में मानव बन के आए हो, मानव धर्म का पालन करे, हमेशा सादा विचार, किसी के प्रति घृणा नहीं रखना चाहिए, अपने मन को शांत रखे। कोई इंसान आपको छोड़कर चला जाए तो यह उसका जीवन है, उसे जहां रहने का उचित लगे, जहां उसे लाभ प्रतीत होगा इंसान वहां जाएगा ही। इसके बारे सोच सोच कर खुद को क्यों चिंता में डालना। किसी से धन उधार मांगे नहीं दिया, मेरा मित्र था, मेरा मदद नहीं किया, ऐसे ऐसे बातों को लेकर लोग चिंतित में रहते हैं और उसके बारे भला बुरा कहते हैं। क्या इसीलिए इस दुनिया में आए हो? हो सकता है आपके मित्र के पास पैसे नहीं हो, यदि आपको लगता है उसके पास पैसे थे लेकिन उसने मदद नहीं किया, भला तुम उसके बारे बुरा सोचने के बजाय तुम ये सोचो कि जब कभी वो मेरे से मदद के लिए आए तो मैं उस घड़ी उसका मदद अवश्य ही करूंगा। जब आप ऐसे सकारात्मक विचार को आपने अंदर प्रवेश होने देंगे तब आप देख पाएंगे आपको एक अलग ही तरह की खुशी महसूस होगा जो आपके आत्मा को प्रसन्न कर देगा। गुरुजी के इन विचारों को सुनकर डमरू को सब कुछ समझ आ गया। दुनिया एक मोहमाया है, सभी लोग इस मोहमाया में फंसे पड़े हैं। जो इंसान इस मोहमाया को पार करके निकल जाता है उसका जीवन बहुत ही आनंदित रहता है। डमरू गुरु को धन्यवाद कहकर वहां से चला जाता है। दोस्तों, ये कहानी कैसा लगा आप सभी को? उम्मीद करता हूँ यह कहानी से आपके जीवन में कुछ न कुछ एक सकारात्मक बदलाव अवश्य हो। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल से जुड़े रहिए।